Hello and welcome to online concept. तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं बंगाल के जनरल गवर्नर जो बने थे उनका मैं आगे बताने वाला हूँ। पिछला बार मैंने आपको वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट बताया था, जिसमें लॉर्ड कार्निवालिस के बारे में बताया था। आज हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट देखने वाले हैं और चार ऐसे गवर्नर के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं एक ही वीडियो में, क्योंकि बहुत छोटा छोटा रहेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सभी रहेगा। ठीक है, चलिए अच्छे से हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सर जॉन शोर के बारे में। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनका कुछ इंपॉर्टेंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले इनका बात करें तो इन्होंने ही हस्तक्षेप की नीति को अपनाई थी। सबसे पहले अगर बात किया जाएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हस्तक्षेप की नीति को किनके द्वारा अपनाया गया, तो सर जॉन शोर के द्वारा ही अपनाया गया था। इन्हीं के समय में हम लोग बात करेंगे तो इन्हीं के समय में क्या हुआ था, तो चार्टर अकाउंट को पारित कर दिया गया। चार्टर जो एक्ट बनाया गया था उनको पारित किया गया था, तो कब किया गया था चार्टर? देखो चार्टर एक्ट जो पारित किया गया था 1793 में, 1793 में, देखो 1793 में, 1793 में हम लोग का चार्टर एक्ट पारित कर लिया था। 1793 में चार्टर एक्ट पारित कर लिया गया था। ठीक है, उसके बाद ही उसी में बोर्ड ऑफ कंट्रोल में भारतीय राजस्व को वेतन भी दिया गया था। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, 1793 में चार्टर एक्ट को पारित कर लिया गया था। नेक्स्ट उसके बाद हम लोग बात करते हैं 1784 में क्या हुआ था कि ब्रिटेन, ब्रिटेन के जो संसद थे पिट्स एक्ट के द्वारा बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया गया था। देखो पिट्स एक्ट पास कर लिया गया था, उसी में बोर्ड ऑफ कंट्रोल को स्थापित कर दिया गया था। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि सर जॉन्स के समय में ही हुआ था। अब हम लोग आगे देखने वाले हैं, लेट नहीं करेंगे और जल्दी देखने वाले हैं, जिसमें हम लोग आ, क्या देखने वाले हैं, तो लॉर्ड वेलेजली के बारे में हम लोग देखने वाले, वेलेजली के बारे में देखने वाले, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स के अंदर। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करें तो सहायक संधि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सहायक संधि, सहायक संधि जो हुआ था वो लागू किनके समय में किया गया था, तो लॉर्ड वेलेजली के समय में ही सहायक संधि को लागू कर दिया गया था। इस सहायक संधि में क्या होता है कि जितने भी ब्रिटिश, ब्रिटिश सरकार को अगर मन करेगा कि कोई भी स्टेट में हम लोग को अंग्रेजी शासन लाना है तो वो रख सकते हैं। सहायक संधि के अंदर यही था। ठीक है, आप समझिए कि ब्रिटिश सरकार इतना तेज़ था कि वो उन्होंने क्या सोचा कि कहीं पर भी हम अपना सरकार बनाना चाहेंगे तो बना सकते हैं, कोई हमको रोक टोक नहीं करेगा। किसके तहत, तो सहायक संधि के तहत। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट और बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन पे मैं बात करने वाला हूँ। ये सेक्शन है यहाँ पे सहायक संधि का कौन कौन सा राज्य में सबसे पहले लागू किया गया था, आने वाले जितने भी स्टेट थे उसमें कौन कौन सा समय में कौन कौन सा समय और कौन कौन सा जगह पे लागू कर दिया गया था, उसका मैं निमोनिक्स के साथ याद करने का तरीका भी लाया हूँ। देखो सब इंपॉर्टेंट है। 1798 से शुरू हुआ था, 1799 से 1801, 1803, 1804। 1798 में क्या हुआ, सबसे पहले हैदराबाद, हैदराबाद में लागू किया गया था। उसके बाद मैसूर, तंजौर, अवध, पेशवा, भोसले और सिंधिया। देखो यहाँ पे सिंधिया यहाँ पे देख सकते हो, याद करने का तरीका है H for H M T. H M T घड़ी आपने देखा होगा पहले बचपन में अगर देखे होंगे तो एच एम टी घड़ी हुआ करता था। तो आप क्या बोल रहे हैं कि एच एम टी आप लीजिए बस, आप एच एम टी लीजिए, मतलब किसी को बता रहे हैं आप कि आप क्या लीजिए, कौन सा घड़ी लेना है, तो आपको एच एम टी घड़ी लेना है, तो एच एम टी आप बस, ठीक है, आपको ये से याद कर लेना है। एच मतलब होता है हैदराबाद, एम मतलब मैसूर, टी मतलब तंजौर, और ए मतलब अवध, पी मतलब पेशवा, बी मतलब भोसले और एस मतलब संधिया। देखो ये पैटर्न में याद करना है, ये सीक्वेंस में ही आपको याद करना है। तो एच एम टी आप बस, एच एम टी आप बस। तो ये क्या था, सहायक संधि का जो भी स्टेट था उनका मैंने बात यहाँ पे किया है, ठीक है। I hope आप अच्छे से समझ रहे होंगे, ठीक है। एच एम टी आप बस, ये आपको याद कर लेना है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देख लीजिए। नेक्स्ट यहाँ पे जो चौथा हम लोग बात एंग्लो मैसूर का युद्ध हुआ था उसका बात करें तो कब हुआ था, तो 1799 में, ये याद कर लीजिए। देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक बार मैं आपको एक बार रिवाइज भी करा दूं कि जो पहला पहला हम लोग का जो एंग्लो एंग्लो मैसूर का जो पहला युद्ध हुआ था, लड़ाई हुआ था, पहला, दूसरा, तीसरा और ये इस बार क्या आ गया फोर्थ। तो पूछेगा किन के समय में फोर्थ जो कि एंग्लो मैसूर का युद्ध हुआ था, तो आपको याद रख लेना है लॉर्ड वेलेजली के दौर में ही हुआ था। कब हुआ था, तो 1799 में हुआ था। इन्हीं के समय में इसी युद्ध में टीपू सुल्तान का मौत हो गया था, टीपू सुल्तान का मौत हो गया था। अब पहला मैंने आपको कंफर्म किया कि ये किन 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 के समय में हुआ था, यहीं पे आपको पता कर लेना है। साथ में कब कब हुआ था मैं आपको एक एक कर कर क्लियर कर लेता हूँ। देखो काफ़ी बार मैंने पूछा आपसे कि एंग्लो जो फर्स्ट एंग्लो मैसूर का युद्ध हुआ कब हुआ था, तो आपने नहीं बताया, लेकिन मैं आपको आज क्लियर कर देता हूँ। 1767 से लेकर 1769 तक, 1767 से 1769 तक हुआ। फिर उसके बाद क्या हुआ, द्वितीय आया जो सेकेंड जो आया वो कब हुआ, तो 1780 से लेकर 1784 तक हुआ। काफ़ी इंपॉर्टेंट था और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी ये है। उसके बाद कब हुआ, तीसरा कब हुआ, तो 1790 से लेकर 1792 तक। और तीसरा कब हुआ, 1799। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट, आपको सभी सेक्शन याद कर लेना है, ठीक है। द्वितीय एंग्लो मराठा युद्ध जो हुआ था वो कब हुआ था, जो एंग्लो मराठा जो युद्ध हुआ था हम लोग का वो कब हुआ था, तो 1802 से 6 तक, 1806 तक, 1802 से लेकर 1806 तक। पहला कब हुआ था, पहला भी याद कर लीजिए, 1775 से लेकर 1775 से लेकर 85, 82 तक, 82 तक, 75 से 82 तक, फिर 1802 से 1802 से 1806 तक। कब क्या बात करूं, द्वितीय एंग्लो मराठा का युद्ध के, पहला एंग्लो मराठा युद्ध किन के समय में हुआ था, तो वॉरेन हेस्टिंग के समय में। और दूसरा कब, और दूसरा तो हम लोग अभी बात कर रहे हैं, तो याद कीजिए किसका समय में, हम क्या बता रहा हूँ मैं आपको, तो लॉर्ड वेलेजली के समय में द्वितीय हुआ था, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट भी इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट है कलकत्ता में नागरिक सेवा के भर्तियां करिए, इसके अंदर हम लोग बात करें तो फोर्ट विलियम कॉलेज का स्थापना करिए। फोर्ट विलियम कॉलेज का स्थापना वेलेजली द्वारा ही किया गया था। ये स्वयं को बंगाल के शेर भी कहा जाता है। पूछा जाता है ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट, बीपीएससी ने काफ़ी बार पूछा भी है कि बंगाल के शेर से किन्हें कौन सा ऐसे जनरल गवर्नर है जिनको बंगाल के शेर से कहा जाता है, तो याद रख लीजिएगा लॉर्ड वेलेजली द्वारा ही इनके ही इनको ही कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट हम लोग सर जॉन जो बारसो हैं उनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। बारसो बा, बार्लो जो बार्लो हैं, सर जॉन बार्लो का बात कर रहे हैं, जॉर्ज बार्लो का बात कर रहे हैं, सर जॉर्ज जॉर्ज बार्लो का हम लोग बात कर रहे हैं, सर जॉर्ज बार्लो का हम लोग बात कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि इसी के समय में 1806 का समय आ गया, इन्हीं के समय में विलौर में सिपाही का विद्रोह हो गया था। पूछा गया क्वेश्चन कि विलौर के सिपाही विद्रोह के समय में कौन जनरल गवर्नर थे, तो आपका नाम ले लेना है, 1806 में थे, कौन थे, तो जॉर्ज बार्लो, जॉर्ज बार्लो। फिर नेक्स्ट है लॉर्ड मेंटो का बात करें तो इन्हीं के आगे जब आए उनके बाद जो बने थे जनरल गवर्नर का हम लोग बात करें, गवर्नर जनरल को जो बात करें लॉर्ड मंटो बने थे। देखो मंटो भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्हीं के समय में 1809 में बात कर रहे हैं, 1806 में जॉर्ज बार्लो थे, लेकिन उनके बाद 1809 हुआ तो अमृतसर की संधि, अमृतसर की संधि हुई थी, अमृतसर की संधि हुआ था। ठीक है, ये इन्हीं के समय में रंजीत सिंह के साथ हुआ था। किनके साथ हुआ था, तो रंजीत सिंह के साथ हुआ था। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन था ये, सभी मैं जितना भी आपको डिटेल में बता चुका हूँ सभी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पूरे वीडियो को लाइक किया कीजिए। आपने लाइक नहीं करते हैं, आप बहुत हमको अजीब लगता है तो आप लाइक नहीं करते हैं, बिल्कुल लाइक कर लीजिए। वीडियो देख रहे हैं तो बिल्कुल लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.